फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे और आपके अपने YouTube channel mission online help में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में देखने वाले हैं कि रेलवे एग्जाम में पूछे जाने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप रेलवे ग्रुप डी या अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन सभी एग्जामों के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले पांच पार्ट हो चुकी है, आज हम छठा पार्ट की बात करेंगे जिसमें general science, geography, pol science and history की क्वेश्चन को देखेंगे। फ्रेंड्स, इसका नेक्स्ट पार्ट भी मिलेगा, तो इस सब के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल के माध्यम से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होती है जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होती है, तो ये सारे क्वेश्चन आपको बताई जाएगी, जिसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन जनरल साइंस से स्टार्ट करते हैं। तो देखेंगे फर्स्ट में जो क्वेश्चन है, प्रोटीन का पाचन होता है तो पेप्सिन एंजाइम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक पदार्थ कौन था जो कि पहले बनाया गया था, तो देख सकते हैं यूरिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगशाला में यूरिया का संश्लेषण सर्वप्रथम किसने किया था, तो बोहलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है, तो 46% होती है। अगले क्वेश्चन है, यूरिया उर्वरक में नाइट्रोजन मौजूद होता है तो एमाइड के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया का रासायनिक सूत्र होता है तो N H two C O N H two. Next question है, यूरिया अधिकतम मात्रा में पाया जाता है तो मूत्र में पाया जाता है अधिकतम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में यूरिया किस अंग में बनता है, तो यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूत्र दुर्गंध देता है तो यूरिया के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध को पाश्चरीकृत किया जाता है तो 62 डिग्री सेल्सियस पर। अगले क्वेश्चन है, दूध का पीएच मान होता है 6.6। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध के प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है रेनिन। अगली क्वेश्चन है, दूध की शुद्धता मापी जाती है तो लैक्टोमीटर से। क्वेश्चन पूछा जाता है दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है, तो लैक्टोमीटर से। अगली क्वेश्चन है, बी एच सी दस परसेंट का व्यापारिक नाम क्या है, तो गैमेक्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध खट्टा होता है तो दूध खट्टा क्यों होता है, तो जीवाणु के कारण। अगली क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है, तो काली मिट्टी, जिसको दूसरा नाम रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन क्या है, तो एंटीबायोटिक है। पेनिसिलिन क्या है, एंटीबायोटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडे में प्रोटीन पाया जाता है तो उजले भाग में। अंडे में जो होता है प्रोटीन कहाँ पाया जाता है, तो उजले भाग में। अगली क्वेश्चन है, रासायनिक दृष्टि से वाटर ग्लास क्या है? तो सोडियम सिलिकेट है। अगली क्वेश्चन है, दर्द निवारक दवाइयाँ कहलाती है एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक दर्द निवारक दवाइयाँ जो कहलाती है एनाल्जेसिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध में पाए जाने वाला शर्करा जो है लैक्टोज होती है। अगली क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक नष्ट करते हैं बैक्टीरिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडाणु का निषेचन होता है तो फैलोपियन ट्यूब में। अगली क्वेश्चन है, द्रव्य में ऊष्मा का सर्वोत्तम संवाहक है तो पारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक एम्पीसिलिन प्राप्त होती है तो बैक्टीरिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन से सर्वाधिक मिश्रित तत्व है कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज पर पुराने उंगलियों के चिन्हों को किससे विकसित किया जा सकता है? इसके आंसर है सिल्वर नाइट्रेट घोल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुराने तैल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने के काम में आता है तो हाइड्रोजन पर ऑक्साइड। अगली क्वेश्चन है, डिहाइड्रेशन से प्रायः किस पदार्थ की कमी होती है? सोडियम क्लोराइड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैक करने के लिए प्रयुक्त होने वाली सेलोफोन किससे बनी होती है? Glucose acetate. क्वेश्चन है, पैक करने के लिए प्रयुक्त होने वाली सेलोफेन किससे बनी होती है? तो ग्लूकोज एसीटेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी के शोधन के लिए प्रयुक्त रंजक है बोन ब्लैक। अगली क्वेश्चन है, व्यक्ति का भार लिफ्ट में अधिक होता है तो इसके आंसर है जो ऊपर की ओर गति से बढ़ रही हो उस टाइम व्यक्ति का भार जो है लिफ्ट में अधिक होता है। अगले क्वेश्चन है, किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जा सकता है? तो इसका आंसर है वसा यानी फैट के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्यानता की इकाई यानी कि श्यानता की ऐसा इकाई पॉइज है। क्वेश्चन है, श्यानता की ऐसा इकाई क्या है? तो पॉइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव यौगिक का अनिवार्य तत्व है तो कार्बन। जैव यौगिक का अनिवार्य तत्व है यह कार्बन। अगली क्वेश्चन है, अल्कोहल का प्रयोग किस तापमापी में किया जा जाता है? तो 40 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पदार्थ को गर्म करने पर क्या होता है? तो आयतन बढ़ता है जबकि द्रव्यमान नियत रहता है। अगली क्वेश्चन है, ध्वनि की चाल किस पर निर्भर करती है? तो इसका आंसर है माध्यम की प्रत्यास्था तथा घनत्व पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CO2 गैस का प्राकृतिक क्या होता है? तो अम्लीय होता है। अगली क्वेश्चन है, CO गैस का प्राकृतिक क्या होता है? तो उदासीन होता है। अगली क्वेश्चन है, संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? तो 8 हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया सलाई में प्रयोग होता है लाल फास्फोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटाणुनाशक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो विरंजक चूर्ण का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुन बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो सैपोनिफिकेशन, सैपोनिफिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया में निर्माण होता है ऊर्जा का। अगले क्वेश्चन है, श्वसन में शर्करा का होता है ऑक्सीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमाशय में भोजन का पाचन किस माध्यम से होता है? तो अम्लीय माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्मोन का कार्य क्या है? तो सभी प्रकार के रासायनिक क्रियाओं को नियंत्रित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ती क्रिया का संचालन केंद्र है मेरुदंड। अगले क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल के हाइड्रोलिक ब्रेक कार्य करता है तो पास्कल के नियम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने को घोला जा सकता है तो सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में। सोने जो होता है उसका किसमें घोला जा सकता है? तो सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉर्क प्राप्त होता है तो क्वैक्रस के पेड़ से। कॉर्क जो प्राप्त होता है क्वैक्रस यानी ओक के पेड़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुनैन प्राप्त होता है सिनकोना की छाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्फिन तथा हीरोइन का मुख्य स्रोत है अफीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारपीन का तेल प्राप्त होता है चीड़ के पेड़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय में उत्तेजित पदार्थ होता है थीन। अगली क्वेश्चन है, कॉफी में उत्तेजित पदार्थ होता है कैफीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध में उपस्थित प्रोटीन है केसिन। अगली क्वेश्चन है, तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है निकोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदी की चमक को काला कर देता है तो ओजोन गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टंगस्टन एवं हीरा का गलनांक कितना होता है? तो टंगस्टन का क्रमशः तीस तीन हजार डिग्री सेल्सियस तथा पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस आपका हीरा का होता है। फिर से टंगस्टन एवं हीरा का गलनांक बिंदु है क्रमशः तीन हजार डिग्री सेल्सियस टंगस्टन का और हीरा का पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। अगली क्वेश्चन है, इस्पात की कठोरता निर्भर करती है उसमें उपस्थित कार्बन की मात्रा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम वसा में ऊर्जा उत्पन्न होती है nine point three calorie. Next question है, भूमि पर पाया जाने वाला प्रथम पौधा ब्रायोफाइटस, ये प्रथम पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थल में उगने वाला पौधा कहलाता है जीरोफाइटस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चट्टानों पर उगने वाला पौधा थीलोफाइटस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर पर उगने वाला कवक क्रोपोफिल। अगले क्वेश्चन है, वृक्षों के छाल पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? तो कार्टिकोल्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा बीजांड होता है तो साइकस में होता है। अगले क्वेश्चन है, संसार के सबसे लंबे पौधे संबंधित है तो जिम्नोस्पर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब क्या होता है? तो कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल होता है संवहन विधि द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में नहीं पाने पाए जाने वाला अक्रिय गैस है रेडॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला अक्रिय गैस है क्रिप्टॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्रिय गैसों की खोज किया था तो रैमजे ने। किसने किया था? रैमजे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की प्रतिशत कितनी होती है? 78%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व जो कौन है? हाइड्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब का मापक है बैरोमीटर। बैरोमीटर से वायुमंडलीय का दाब मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र से सबसे निकट स्थान उत्तरी ध्रुव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी तिमोर की राजधानी है दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर सैडल पीक है उत्तरी अंडमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकोर वाट स्थित है कंबोडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करीबा बांध स्थित है जाम्बेजी नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे मांस, विश्व का बड़ा मांस निर्यातक देश अर्जेंटीना है। क्वेश्चन है, विश्व का बड़ा मांस निर्यातक देश अर्जेंटीना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झीलों का देश कहलाता है फिनलैंड। अगली क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी है जॉर्डन नदी घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीरो डिग्री अक्षांश तथा जीरो डिग्री देशांतर के बीच स्थित है अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम है महात्मा गांधी जलप्रपात। अगली क्वेश्चन है, पाकिस्तान की सीमा से सटे भारतीय राज्य है गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान। अगली क्वेश्चन है, ग्रैंड बैंक मत्स्य पालन केंद्र स्थित है उत्तरी अमेरिका में, जो है न्यूफाउंडलैंड पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊन का सर्वाधिक उत्पादक है ऑस्ट्रेलिया। अगले क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा के निकट पाँच डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच निम्न वायुदाब पेटी को कहा जाता है तो डोलड्रम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनामी की प्राकृतिक त्रासदी आई थी 26 दिसंबर 2004 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनामी से सर्वाधिक प्रभावित देश इंडोनेशिया है। अगली क्वेश्चन है, बाल्टोरो ग्लेशियर स्थित है बलूचिस्तान में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेशेल्स स्थित है हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे लवणीय सागर है मृत सागर, dead sea dead sea. Next question है, सुनामी से भारत का सर्वाधिक प्रभावित जिला जो है तमिलनाडु में है, नगापट्टिनम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड में उच्च पर्वतों को उतरने वाली गर्म एवं शुष्क हवा कहलाती है नॉर्वेस्टर। क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड में उच्च पर्वतों से उतरने वाली गर्म एवं शुष्क हवा कहलाती है नॉर्वेस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्बोल्ट या पेरुवियन ठंडी जलधारा है प्रशांत महासागर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील नदी पर बसा सबसे बड़ा शहर है काहिरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असवान बांध है नील नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भी ज्वालामुखी नहीं है तो कहाँ पर नहीं है? ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, वहाँ पे एक भी ज्वालामुखी नहीं है ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता मापी जाती है रिएक्टर पैमाने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप तरंगीय मापी यंत्र है सिस्मोग्राफ। अगले क्वेश्चन है, एशिया का सबसे घना बसा द्वीप जो है जावा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर स्थित जल संधि है बेरिंग जल संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमू और कोक्काबरा पक्षी मिलता है न्यूजीलैंड में। अगले क्वेश्चन है, एकमात्र ऐसा महाद्वीप जिससे होकर कर्क एवं मकर रेखा गुजरती है अफ्रीका महाद्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है एन एंटवर्प जो बेल्जियम अफ्रीका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लोरिडा गर्म फ्लोरिडा गर्म जलधारा है अटलांटिक महासागर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य जो है मध्य प्रदेश है, एमपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान एवं प्रथम बाघ संरक्षित स्थल है राष्ट्रीय कार्बेट पार्क उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यावरण माह प्रतिवर्ष मनाया जाता है तो 19 नवंबर से 18 दिसंबर तक। अगले क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्राणी उद्यान जो है नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन्य संस्थान जो है देहरादून उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमराल्ड आइलैंड के नाम से प्रसिद्ध है जो मरकत द्वीप पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में जिलों तथा गांवों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश में है। अगले क्वेश्चन है, देश में नगरों की सर्वाधिक संख्या है तमिलनाडु।
जो कि तीन आठ सौ बत्तीस है नगरों की संख्या, जो कि तमिल तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा जिला जो है कच्छ गुजरात, जिसका जो वर्ग किलोमीटर है पैंतालीस हज़ार छः सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे छोटा जिला जो है माहे पांडिचेरी में, जो कि नौ वर्ग किलोमीटर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप और ग्रेट निकोबार द्वीप को पृथक करता है ग्रेट चैनल। अगली क्वेश्चन है, भूकंप का अध्ययन कहलाता है सिस्मोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवसमुद्रम जलप्रपात कर्नाटक में है, जो बना है कावेरी नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की सबसे लंबी नहर है इंदिरा गांधी नहर, जो कि राजस्थान नहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान नहर जलप्रपात करती है सतलज नदी से। सॉरी, फिर से क्वेश्चन रिपीट करते हैं। राजस्थान नहर जो जल प्राप्त करती है कहाँ से? सतलज नदी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइगर स्टेट कहा जाता है मध्य प्रदेश को। बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ था एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को। अगले क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरीक्षण का अधिकार प्रदान करता है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय में होते हैं इकतीस, जो कि एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं तथा तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में उच्च न्यायालय की संख्या कितनी है? तो चौबीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का व्याख्या करने वाला तथा संरक्षण माना जाता है सर्वोच्च न्यायालय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विधि अधिकारी होता है महान्यायवादी। अगले क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे हीरालाल जे कन्या कानिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभ में उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश समेत कुल न्यायाधीश थे आठ। अगले क्वेश्चन है, पंजाब व हरियाणा के उच्च न्यायालय के अधीन है चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मद्रास उच्च न्यायालय के अधीन है पांडिचेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल उच्च न्यायालय के अधीन है लक्षद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बम्बई उच्च न्यायालय के अधीन है दमन दीव तथा नगर हवेली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारत में उच्च न्यायालय का गठन कब और किन स्थान पर हुआ था? तो अठारह सौ बासठ ईस्वी में कलकत्ता, मुंबई और मद्रास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम है? तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस उच्च न्यायालय में सर्वाधिक न्यायाधीश हैं? तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक क्षेत्राधिकार वाला उच्च न्यायालय है गुवाहाटी उच्च न्यायालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में। अगले क्वेश्चन है, इलाहा इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ छियासठ में हुई थी। अगले क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के मुख्य तथा न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु होती है क्रमशः पैंसठ और बासठ होती है। अगले क्वेश्चन है, उच्चतम तथा उच्च न्यायालय की कार्यकारी भाषा होती है अंग्रेजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र एवं राज्य के मध्य विधायी शक्तियों का वितरण आधारित है उन्नीस सौ पैंतीस अधिनियम के तहत। अगली क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ उन्नीस सौ सत्तावन में। अगले क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर विधानसभा की अवधि होती है छः वर्ष। अगले क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था तीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को। अगले क्वेश्चन है, पाक अधिकृत कश्मीर में जिला है तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में राज्यपाल शासन सर्वप्रथम लागू हुआ सत्ताईस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को। अगले क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के तहत। अगले क्वेश्चन है, लोक सेवा हेतु ली कमीशन गठन हुआ था उन्नीस सौ तेईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी के नुथांग पी के थुंगन समिति गठित हुई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में। क्वेश्चन है, पी के थुंगन समिति गठित हुई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड रिपन द्वारा स्थानीय स्वशासन स्थापित किया गया सन अठारह सौ बिरासी में। अगले क्वेश्चन है, अशोक मेहता समिति का गठन किया गया उन्नीस सौ सतहत्तर में, सदस्यों की संख्या जिस टाइम तेरह थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपर कैबिनेट कहलाता है योजना आयोग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन है, केंद्र राज्य के बीच संबंध का निर्धारण कौन करता है? तो वित्त आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरानी वित्तीय समिति है लोक लेखा समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरा अंतर्राज्यीय परिषद का गठन का प्रावधान अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति में सदस्यों की संख्या बाईस, जो कि लोकसभा पंद्रह और राज्यसभा सात, दोनों मिलाकर के बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय न्यायपालिका का वर्णन अनुच्छेद एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस तक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस संबंध है संघ की राजभाषा में। अगले क्वेश्चन है, अनुच्छेद तीन सौ बावन संबंधित है आपातकाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद वोट देने का अधिकार देता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक अदालत की प्रथम बैठक हुई थी चौदह मार्च उन्नीस सौ बिरासी को जूनागढ़, जो कि गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद इक्यावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक वर्णित है?
तो अनुच्छेद 50। अगले क्वेश्चन है, अवशिष्ट विषयों पर विधि निर्माण का अधिकार किससे प्राप्त है? तो संघ सरकार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ तथा राज्य लोक सेवा आयोग किस प्रकार का निकाय है? सलाहकारी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के सार्वजनिक धन का संरक्षण होता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ था, जो कि कब हुआ था? तो 15 अक्टूबर उन्नीस सौ पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी को। क्वेश्चन है, अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ था 15 अक्टूबर 1542 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 को हुआ था, जो कि कहाँ हुआ था? तो कलानौर किला में, जो कि पंजाब में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर की माँ का नाम हमीदा बानो था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर ने जरी कलम की उपाधि दिया था तो मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को। अगले क्वेश्चन है, अकबर ने सीरी कलम की उपाधि दी थी तो अब्दुल समद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण रखने वाला मुगल शासक था अकबर। अगले क्वेश्चन है, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज रॉल्फ फिच थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 किसके बीच हुआ? तो अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 में हुआ था, जो कि अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर को दफनाया गया सिकंदरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर का संरक्षण था बैरम खां। अगली क्वेश्चन है, मुगल काल की राजकीय भाषा थी फारसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फतेहपुर सिकरी सिकनी के बुलंद दरवाजा को बनवाया था अकबर ने 1572 ईस्वी में गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। अगले क्वेश्चन है, अकबर ने चित्तौड़ पर विजय प्राप्त की तो 1567 में। अगले क्वेश्चन है, सीर अकबर के लेखक थे दारा शिकोह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास समकालीन थे अकबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने दास प्रथा का अंतिम किया, अंत किया था तो 1562 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनसबदारी का, मनसबदारी प्रथा का प्रवर्तन किया अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन इलाही या तौहीद ए इलाही धर्म को अकबर ने शुरू किया 1582 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीरबल का वास्तविक नाम था महेश दास। अगली क्वेश्चन है, दीन इलाही या तौहीद ए इलाही धर्म को अकबर ने शुरू किया कब? तो पंद्रह सौ बिरासी में। अगले क्वेश्चन है, बीरबल का वास्तविक नाम था महेश दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैजी तथा बीरबल था अकबर के दरबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुगलक वंश का अंत हुआ अंत हुआ तो चौदह सौ बारह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन की पृष्ठभूमि तैयार किया था तो रामानुजाचार्य ने। अगले क्वेश्चन है, मुगल दरबार में उपस्थित होने वाला पहला अंग्रेज जो था विलियम हॉकिंस, जो कि 1608 से 1611 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट जहांगीर के समय प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे जो कि पक्षियों का था? तो उस्ताद मंसूर एवं अब, अबुल हसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुमताज महल का असली नाम था अर्जुमंद बानो बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के प्रसिद्ध लाल किला तथा जामा मस्जिद को बनवाया था शाहजहां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां का जन्म हुआ था तो पाँच जनवरी पंद्रह सौ बिरानवे ईस्वी को लाहौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां के बचपन का नाम था खुर्रम। अगले क्वेश्चन है, शाहजहां की माता का नाम था जगत गोसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां को कैद करके औरंगजेब ने रखा था आरा के किले में, आगरा के किले में। सॉरी। क्वेश्चन है, शाहजहां को कैद करके अंग्रेज औरंगजेब ने रखा था आगरा के किले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरे के लाल किले में जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो जहाँ आरा बेगम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था तो औरंगजेब ने। अगले क्वेश्चन, तानसेन का मकबरा स्थित है ग्वालियर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन के प्रारंभिक गुरु थे मोहम्मद गौस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं नामा के रचनाकार गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब द्वारा चलाए जिहाद का अर्थ है दरुल इस्लामी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या स्थित अयोध्या स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण कराया था तो मीर बक्की ने, दरबार का सेनानायक थे। अगले क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी स्थित पंचमहल को किसने बनवाया था? तो अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था तो अब्दुल रहीम खान खाना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं का पूरा नाम नसरुद्दीन हुमायूं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्योतिष में विश्वास रखता था तो हुमायूं। अगले क्वेश्चन है, सप्ताह में सातों दिन सात रंग के कपड़े पहनने के नियम बनाए हुमायूं ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 जून पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा के युद्ध में शेर खां यानी कि शेर शाह ने पराजित किया था हुमायूं को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा का निर्माण हुआ अकबर की सौतेली माँ हाजी हाजी बेगम के देखरेख में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा जो कि दिल्ली में है का निर्माण किया था? तो मीर मीर मिर्जा गयास जो कि प्रधान कारीगर ने। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर का मकबरा स्थित है तो शाहदरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर का बचपन का नाम था सलीम। अगले क्वेश्चन है, न्याय की जंजीर स्थापित किया था तो जहांगीर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन में हीरा लगा था तो कोहिनूर का। अगले क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था मोहम्मद शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन को बनाया था तो बे बादल खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौह एवं रक्त की नीति अपनाया था तो बलबन ने। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपने देखा कि general science, geography and pol science and history के सारे क्वेश्चन को देखे हैं जो कि सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। फ्रेंड्स इसका और भी और भी जो आने वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आगे जो एग्जाम होगी उन सभी एग्जामों के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो इस सारे प्रोसेस जो होगी इस चैनल के माध्यम से आपको सीक्वेंस से मिलती रहेगी। इस सारे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में लाइक कीजिएगा, जिससे कि मोटिवेट होकर मैं और भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पूरी तरह से अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। किसी तरह का कमेंट हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर लिख सकते हैं और उसको हम पूरी तरह से हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स ये आज का जो पार्ट सिक्स था और इससे पहले one two three four five ये सारे इस पार्ट जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, आप वहाँ से भी देख सकते हैं इसका पहले का पार्ट। और कुछ और पार्ट इसमें रह गए हैं जिसका भी वीडियो बहुत जल्द ही आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो इन सारे वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर सीक्वेंस में देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में भी जाके वहाँ से देख सकते हैं, जो कि GK GS four next exam करके उसमें मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में आते हैं नेक्स्ट अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।